हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब ठीक होंगे, अपना ख्याल अच्छे से रख रहे होंगे। सो लास्ट वीडियो में हमने डिस्कस किया था DNA replication in case of prokaryotes as well as in eukaryotes. तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो जाके वो वीडियो देखें। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, पहली बार चैनल को देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सो, आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं transcription in case of prokaryotes as well as in eukaryotes. बहुत डिटेल में हम इसको डिस्कस करने वाले हैं। सो, बने रहिए मेरे साथ इस वीडियो में और पूरी वीडियो जो है एंड तक देखिएगा तो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है। तो ट्रांसक्रिप्शन की बात करेंगे तो ट्रांसक्रिप्शन जो है हमारे पास क्या होता है कि बहुत ही इंपॉर्टेंट इवेंट है हमारे पास। जैसे इससे पहले हमने डीएनए रेप्लिकेशन की बात की तो डीएनए रेप्लिकेशन में हमारे पास क्या होता है कि जैसे हमने बोला था कि डीएनए रेप्लिकेशन में हमारे पास जो है वो डीएनए से जो है वो डीएनए बनता है, डीएनए की एग्जैक्ट कॉपी जो है वो वहाँ पे बनती है, इसलिए हम उसको डीएनए रेप्लिकेशन बोलते हैं। तो ट्रांसक्रिप्शन में जो है हमारे पास क्या होता है कि वो जो जो डीएनए है उस डीएनए से जो है वो इंफॉर्मेशन जो है वो कॉपी होती है in the form of RNA. उस प्रोसेस को हम बोलते हैं ट्रांसक्रिप्शन। तो ट्रांसक्रिप्शन में हमारे पास एक्चुअली में सिंथेसिस होती है आरएनए की, स्पेशली एमआरएनए की, मैसेंजर आरएनए की सिंथेसिस होती है। जो डीएनए में इंफॉर्मेशन कंटेंट होती है, जेनेटिक इंफॉर्मेशन जो कंटेंट होती है, वो इंफॉर्मेशन क्या होती है, वो कॉपी होती है एमआरएनए में। उस इस प्रोसेस को हम जो है ट्रांसक्रिप्शन बोलते हैं। सो ट्रांसक्रिप्शन जो है it is the process of formation of transcript that is RNA. जो ट्रांसक्रिप्ट है वो यहाँ पे आरएनए होता है, इस प्रोसेस को हम ट्रांसक्रिप्शन बोलते हैं। और ये जो ट्रांसक्रिप्शन है इसको इसके लिए जो एंजाइम रिस्पॉन्सिबल होता है वो आरएनए पॉलीमरेज। जैसे हमने डीएनए रेप्लिकेशन में बात की वो हमारे पास एंजाइम डीएनए पॉलीमरेज था, वैसे ट्रांसक्रिप्शन के लिए जो एंजाइम रिस्पॉन्सिबल होता है उसके हम आरएनए पॉलीमरेज बोलते हैं। And it is a unidirectional process. यहाँ पे जो है हमारे पास जो डी आरएनए की ट्रांसक्रिप्शन जो होती है वो five dash to three dash direction में होती है। सिमिलर इन केस ऑफ जैसे हमने डीएनए रेप्लिकेशन बात की फाइव डैश से थ्री डैश डायरेक्शन में जो है आरएनए की सिंथेसिस होती है, वैसे ही आरएनए की जो सिंथेसिस है वो भी five dash to three dash direction में इसकी सिंथेसिस होती है। उसके बाद हमारे पास यहाँ पे आ जाता है transcription unit. So transcription unit जो है हमारे पास क्या होता है कि हर एक जो ट्रांसक्राइब्ड हमारे पास सेगमेंट होता है डीएनए का, जिससे हम बोल सकते हैं कि जो हर एक सेगमेंट ट्रांसक्रिप्ट सेगमेंट जो होता है डीएनए उसको हम ट्रांसक्रिप्शन यूनिट बोलते हैं। ट्रांसक्रिप्शन यूनिट में क्या होता है एक्चुअली में, ट्रांसक्रिप्शन यूनिट वो यूनिट होता है जिसके स्टार्टिंग में जो हमारे पास क्या होता है, सो, जैसे हम बात कर सकते हैं यहाँ पे कि हमारे पास क्या होता है कि डीएनए की हम बात करें, जो डीएनए का टेम्पलेट जो है, डीएनए की स्ट्रैंड जिस पॉइंट से ट्रांसक्रिप्शन जो है स्टार्ट होती है उसे हम ट्रांसक्रिप्शन स्टार्ट साइट बोलते हैं, जहाँ पे ट्रांसक्रिप्शन एंड होती है उसे हम ट्रांसक्रिप्शन टर्मिनेशन साइट बोलते हैं। तो ये जो पूरा का पूरा यूनिट ट्रांसक्रिप्शन के इनिशिएशन साइट से लेकर ट्रांसक्रिप्शन के टर्मिनेशन साइट तक ये पूरे पूरे यूनिट को हम ट्रांसक्रिप्शन ट्रांसक्रिप्शन यूनिट बोलते हैं। तो ट्रांसक्रिप्शन यूनिट की अगर हम बात करें तो ये हमारे पास prokaryotes और यूकैरियोट में वेरी करता है। prokaryotes की अगर हम बात करें तो prokaryotes में हमारे पास ये जो ट्रांसक्रिप्शन यूनिट होता है ये होता है पॉलीसिस्ट्रॉनिक टाइप का। पॉलीसिस्ट्रॉनिक का मतलब यहाँ पे कि prokaryotes की अगर हम बात करें जो पॉलिस जो इसका ट्रांसक्रिप्शन यूनिट होता है उसमें क्या होता है, उसमें हमारे पास एक से ज़्यादा जीन की जो इंफॉर्मेशन है वो कंटेन करता है, एक से ज़्यादा जीन्स जो है एडजेसेंट जीन्स जो है उसकी इंफॉर्मेशन जो वो कंटेन करता है, इसलिए हम उसको बोलते हैं इन केस ऑफ prokaryotes में वो जो है वो पॉलीसिस्ट्रॉनिक का होता है। पॉलीसिस्ट्रॉनिक टाइप ऑफ हमारे पास वहाँ ट्रांसक्रिप्शन यूनिट होता है। और अगर हम बात करें eukaryotes की बात करें तो eukaryotes में क्या होता है, जो पूरा पूरा ट्रांसक्रिप्शन यूनिट है वो एक ही जीन की इंफॉर्मेशन कंटेन करता है, इसलिए हम उसको बोलते हैं मोनोसिस्ट्रॉनिक। सो मोनोसिस्ट्रॉनिक होता है हमारे पास इन केस ऑफ eukaryotes, और जो पॉलीसिस्ट्रॉनिक है वो हमारे पास होता है in case of prokaryotes. So next आ जाता है, यहाँ पे हम देख सकते हैं ये जो है कि हमारे पास ट्रांसक्रिप्शन के टाइम में जो हमारे पास एक स्ट्रैंड जो है, एक ही जो स्ट्रैंड हमारे पास वही ट्रांसक्राइब्ड होती है। दो स्ट्रैंड होती है डीएनए की जिसमें से एक ही स्ट्रैंड जो है वो ट्रांसक्राइब्ड होती है। तो जो हमारे पास जो हमारे पास ट्रांसक्रिप्ट मिलता है वो जो ट्रांसक्रिप्ट जो है उसकी सीक्वेंस जो है, जिस पूरी की पूरी जो सीक्वेंस, जैसे हम ये बात कर सकते हैं ये हमारे पास डबल स्ट्रैंडेड डीएनए, इसकी दो स्ट्रैंड, एक सेंस स्ट्रैंड और एंटी सेंस स्ट्रैंड। तो सेंस स्ट्रैंड हम कौन सी स्ट्रैंड बोलते हैं कि सेंस स्ट्रैंड वो स्ट्रैंड होती है जिसके अंदर जेनेटिक इंफॉर्मेशन कंटेंट होती है जो कि ट्रांसक्राइब्ड होती है हमारे पास, किसमें, आरएनए में। आरएनए जो है ट्रांसक्रिप्ट बनता है, जो आरएनए ट्रांसक्रिप्ट की सीक्वेंस होती है वही की वही सीक्वेंस जो है हमारे पास कोडिंग स्ट्रैंड की भी होती है। तो जो सीक्वेंस है दोनों स्ट्रैंड की, ट्रांसक्रिप्ट और कोडिंग स्ट्रैंड की, वो सिमिलर होती है, आइडेंटिकल होती हैं, और यही जो इन्फॉर्मेशन जो है इसी के अंदर कंटेंट होती है, वही कॉपी होती है in the form of RNA, जिसे हम कोडिंग स्ट्रैंड बोलते हैं। और इसका जो टेम्पलेट होता है उसको हम टेम्पलेट स्ट्रैंड बोलते हैं या फिर एंटीसेंस स्ट्रैंड बोलते हैं। तो ये आगे हमारे पास स्ट्रैंड की बात। उसके बाद यहाँ पे हमारे पास आ जाता है कि हम अगर हम बात करें कि इसका जो स्टार्ट पॉइंट है, जिसमें मैंने आपको बोला कि ट्रांसक्रिप्शन का जो जहाँ से ट्रांसक्रिप्शन जिस पॉइंट से स्टार्ट उसको हम ट्रांसक्रिप्शन इनिशिएशन साइट बोलते हो, जहाँ ट्रांसक्रिप्शन खत्म होती है उसको ट्रांसक्रिप्शन टर्मिनेशन साइट बोलते हैं, पूरे को जो है ट्रांसक्रिप्शन यूनिट बोलते हैं। फिर उसके बाद अगर हम अब हमारे पास आ जाती है, हम सबसे पहले बात करेंगे transcription in case of prokaryotes. So transcription जो prokaryotes में होती है उसमें क्या होता है हमारे पास, उसका जो है prokaryotes और eukaryotes में ये डिफरेंस है कि हमारे पास और भी थोड़े बहुत डिफरेंसेस आ जाते हैं। सबसे पहले डिफरेंस ये है कि जो prokaryotes है उसमें एक ही आरएनए पॉलीमरेज जो है वो तीनों की तीनों आरएनए जो है वो बनाता है। मतलब ऐसे तो आरएनए के बहुत सारे टाइप्स होते हैं, लेकिन मेनली जो है वो थ्री टाइप्स होती हैं आरएनए की, एमआरएनए, आरआरएनए और टीआरएनए। तो prokaryotes में क्या होता है कि एक ही आरएनए पॉलीमरेज जो है, एक ही आरएनए पॉलीमरेज जो है वो ही तीनों तरह के हमारे पास आरएनए बनाता है। एमआरएनए भी वही बनाता है, एमआरएनए, आरआरएनए और हमारे पास टीआरएनए, तीनों के तीनों जो है आरएनए बनाता है, वो एक ही आरएनए पॉलीमरेज बनाता है इन केस ऑफ prokaryotes. उसके बाद हमारे पास अगर हम आरएनए की जो प्रोकैरियोटिक आरएनए है हमारे पास की अगर हम बात करें तो ये हमारे पास फाइव सब यूनिट से मिलकर बनता है, फाइव डिफरेंट पॉलीपेप्टाइड यूनिट से मिलकर बना होता है। तो वो कौन कौन से सब यूनिट्स होते हैं, वो होते हैं alpha, beta, beta dash, omega और सिग्मा। ये पाँच सब यूनिट से मिलकर बना होता है और इनके जो फंक्शंस हैं ये आपको अच्छे से याद रखनी, यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है। तो ये फंक्शंस इनके जो हैं ये टेबुलर फॉर्म में दिए गए हैं कि जो अल्फा है उसका जो फंक्शन है वो क्या है, अल्फा का फंक्शन जो है वो कोर एंजाइम को असेंबल करने में और प्रमोटर को रिकॉग्नाइज करने में। तो कोर एंजाइम की अगर हम बात करें तो कोर एंजाइम क्या होता है, हमारे पास जो आरएनए पॉलीमरेज है उसको हम कोर एंजाइम बोलते हैं। लेकिन जब आरएनए पॉलीमरेज के साथ सिग्मा फैक्टर जो है वो जुड़ जाता है तो तब उसको हम होलो एंजाइम बोलते हैं। तो जो आरएनए जो कोर एंजाइम है उसको असेंबल करने में प्रमोटर पे और प्रमोटर के रिकॉग्निशन में, वैसे हम डीएनए की बात करें तो वहाँ पे प्रमोटर जो है जहाँ पे ट्रांसक्रिप्शन जहाँ से स्टार्ट होती है और यही रिस्पॉन्सिबल होती है, ये सीक्वेंसेस रिस्पॉन्सिबल होते हैं ट्रांसक्रिप्शन को स्टार्ट करने में, उसको रिकॉग्नाइज करने में हमारे पास जो है ये अल्फा सब यूनिट जो है वो हेल्प करता है इसको असेंबल करने में और प्रमोटर रिकॉग्नाइज करने में। बीटा और बीटा डैश जो है ये दोनों के दोनों सब यूनिट जो है कैटालिटिक सेंटर के तरह एक्ट करते हैं। उसके बाद ओमेगा आ गया, ओमेगा भी आरएनए पॉलीमरेज को असेंबल करने में हेल्प करता है। और लास्ट में जो हमारे पास sigma factor which is very very important factor जो हमारे पास आरएनए पॉलीमरेज के साथ जुड़ जाता है और ये जो हमारे पास प्रमोटर को रिकॉग्नाइज करने में भी हेल्प करता है, तो वो ट्रांसक्रिप्शन को स्टार्ट करने में हेल्प करता है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हमारे पास सब यूनिट है हमारे पास आरएनए पॉलीमरेज का, प्रमोटर रिकॉग्नाइज करने में और ट्रांसक्रिप्शन को इनिशिएट करने में हेल्प करता है। तो ये पाँच के पाँच सब यूनिट्स जो है हमारे पास, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको टेबल अच्छे से याद रखना है, यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है। उसके बाद हमारे पास अब प्रोसेस जो है वो स्टार्ट होता है। उसके बाद सबसे पहले प्रोसेस स्टार्ट करने से पहले हम सबसे पहले यहाँ प्रोकैरियोटिक जो प्रमोटर है उसको हम थोड़ा डिस्कस करेंगे। प्रो, प्रोकैरियोटिक प्रमोटर में कौन कौन से सीक्वेंसेस प्रेजेंट होती है। तो सबसे पहले प्रमोटर क्या होता है, तो प्रमोटर हमारे पास position dependent position dependent DNA sequence होती है which is responsible for which is necessary for initiating transcription of the gene. So जैसे मैं बोला कि प्रमोटर जो है वो हमारे पास ट्रांसक्रिप्शन को स्टार्ट करने में, इनिशिएट करने में हेल्प करता है। उसके बाद हमारे पास अगर हम प्रमोटर की बात करें तो प्रमोटर पे हमारे पास जो है इसके अंदर हमारे पास सिक्स बेस पर कॉन्सेंसस सीक्वेंसेस प्रेजेंट होती हैं। एक सीक्वेंस जो है माइनस थर्टी फाइव, एक minus ten, minus ten sequences हो, सीक्वेंस होती है और एक माइनस थर्टी फाइव सीक्वेंस होती है। दो सीक्वेंसेस होती है यहाँ पे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये हमारे पास, ये इस डायग्राम में देख सकते हैं हम कि जो हमारे पास प्लस वन है कि ये इनिशिएटर सीक्वेंस है, इसकी अगर हम पीछे चले जाएं तो अपस्ट्रीम आ जाता है, उसके अगर नीचे चले जाएं तो इसको हम डाउनस्ट्रीम बोलते हैं। उसके बाद हमारे पास जो माइनस टेन बॉक्स है यहाँ पे, माइनस टेन जो सीक्वेंस होती है वो ये सीक्वेंस है, ये वाली sequence T A T A A T, T A T double A T जो सीक्वेंस है ये माइनस टेन जो बॉक्स है इस पे ये प्रेजेंट होती है। माइनस थर्टी फाइव बॉक्स पे जो सीक्वेंस प्रेजेंट होती है वो टी टी घाका होती है, T T G A C A. ये सीक्वेंस आपको अच्छे से याद रखनी है। उसके बाद ये अपस्ट्रीम्स में प्रेजेंट होती हैं, अपस्ट्रीम ऑफ द इसके प्रमोटर के ये प्लस वन है इनिशिएटर सीक्वेंस है, और इसके अपस्ट्रीम हमारे पास दोनों माइनस माइनस टेन बॉक्स और माइनस थर्टी फाइव बॉक्स जो है दोनों प्रेजेंट होती हैं। उसके बाद हमारे पास यहाँ पे यहाँ पे आप देख सकते हो कि माइनस टेन सीक्वेंस जो है हमारे पास उस पर जो है T A T A A T sequence present होती है, माइनस थर्टी फाइव पे जो है T T G A C A sequence present होती है, आपको अच्छे से याद रखना। उसके बाद यहाँ पे कॉन्सेंसस सीक्वेंस जो है माइनस थर्टी फाइव और माइनस टेन सीक्वेंसेस जो है प्रमोटर की उनका डिफरेंट डिफरेंट, अ, बताया गया है कि ट्रिप ऑपेरॉन में हमारे पास माइनस थर्टी फाइव पे क्या सीक्वेंस होगी, माइनस टेन सीक्वेंस पे क्या होगी, लैक ऑपेरॉन पे हमारे पास minus thirty five minus ten पे क्या होगी। उसके बाद कॉन्सेंसस सीक्वेंस जो हमने अभी पढ़ा T T G A C A और माइनस टेन सीक्वेंस पे हमारे पास T A T double A T sequence present होती है, बाकी भी आप देख सकते हो यहाँ पे। उसके बाद हमारे पास यहाँ पे आ जाता है मोस्ट इंपॉर्टेंट, यहाँ से क्वेश्चन जो पूछा था मैं अभी आपको बताने वाली हूँ जो कि सिग्मा यूनिट जो है, सिग्मा यूनिट जैसे अगर हम बात करें prokaryotes के, prokaryotes में, तो prokaryotes में जैसे मैंने आपको बोला कि हमारे पास एक ही आरएनए पॉलीमरेज जो है वो तीनों की तीनों तरह के आरएनए बनाता है। अब यहाँ पे वेरिएशन जो देखने को मिलती है वो मिलती है सिग्मा फैक्टर में। तो सिग्मा फैक्टर को हम यहाँ पे अल्टरनेटिव सिग्मा फैक्टर भी बोलते हैं या फिर एंटी सिग्मा फैक्टर भी बोलते हैं। तो हमारे पास ये जो है अल्टरनेटिव सिग्मा फैक्टर कौन से सीक्वेंसेस दी हुई इनकी। तो यहाँ पे अगर हम बात करें सिग्मा फैक्टर की तो सिग्मा फैक्टर में वेरिएशन देखने को मिलती है। यहाँ से जो है क्वेश्चन पूछा जाता है। ये आपको टेबल जो है बहुत ही अच्छे से याद करना है, बहुत ही अच्छे से, क्योंकि यहाँ पे दो तीन बार जो है वो क्वेश्चंस पूछे गए हैं। तो हमारे पास सबसे पहले आ जाता है कि सिग्मा 54, जो सिग्मा 54 है हमारे पास यहाँ पे सिग्मा 54 सीक्वेंसेस को याद रखने की जरूरत नहीं है, आपका इंपॉर्टेंट फंक्शन जो है वो याद रखना है, क्योंकि फंक्शन से ही क्वेश्चन पूछा जाए तो माइनस जो सिग्मा 54 है वो हेल्प करता है, उसका फंक्शन जो है वो नाइट्रोजन एसिमिलेशन में है। उसके बाद सिग्मा 38 जो है वो हमारे पास उसका जो फंक्शन है वो है major which act as major sigma factor during stationary phase, और ये हेल्प करता है कि इसमें हमारे पास इन्वॉल्व होता है during, uh, involve in oxidative and osmotic responses. उसके बाद हमारे पास सिग्मा 32 जो है ये आ जाता है और इसका जो है ये हीट शॉक रिस्पॉन्स, ये क्वेश्चन जो है जून 2015 में 2015 में क्वेश्चन पूछा गया कि सिग्मा जो 32 है वो हमारे पास उसका क्या फंक्शन, तो हीट शॉक रिस्पॉन्स में हेल्प करता है, ठीक है। उसके बाद हमारे पास आता है लास्ट में सिग्मा 28, तो सिग्मा 28 जो है इसका फ्लैजिला को बनाने में हेल्प करता है, ये इसका फंक्शन है कि फ्लैजिला को बनाने में जो है वो ये इसके जीन्स इन्वॉल्व होते हैं। उसके बाद इसके अलावा इनके अलावा हमारे पास दो तीन और हैं सिग्मा जो मैं आपको बता देती हूँ। एक है हमारे पास सिग्मा एस, तो सिग्मा एस जो है आप लिख सकते हो कि वो स्ट्रेस रिस्पॉन्स में हेल्प करते हैं, स्ट्रेस रिस्पॉन्स में एक हेल्प करते हैं। उसके बाद आ जाता है हमारे पास सिग्मा ई, सिग्मा ई जो है वो हमारे पास, सिग्मा ई जो है हमारे पास वो एनवेलप की इंटीग्रिटी में, एनवेलप की, एनवेलप की इंटीग्रिटी को मेंटेन करने में हेल्प करता है, एनवेलप की इंटीग्रिटी को मेंटेन करने में हेल्प करता है। उसके बाद सिग्मा 70 जो है, सिग्मा 70 जो ये बहुत इंपॉर्टेंट सिग्मा फैक्टर है, सिग्मा 70 जो है वो हमारे पास उसका जो फंक्शन है वो है किसमें, हाउस कीपिंग जीन्स में, हाउस कीपिंग जीन्स में। तो ये कुछ और सिग्मा फैक्टर एडिशन मैंने आपको बता दिए। तो यहाँ से क्वेश्चन दो तीन बार पूछा गया, तो ये आपको ये टेबल के और जो दो तीन मैंने आपको बताए ये भी आपको अच्छे से याद रखने हैं।
उसके बाद हमारे पास अब स्टार्ट हो जाता है, हमारे पास जो ट्रांसक्रिप्शन का प्रोसेस है वो किस तरीके से होता है, कौन कौन सी डिफरेंट स्टेजेस होती हैं। तो थ्री डिफरेंट स्टेजेस होती हैं यहाँ पे, इनिशिएशन, इलोंगेशन और टर्मिनेशन। तो सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पे इनिशिएशन की। तो इनिशिएशन में सबसे पहले क्या हो जाता है कि जो ट्रांसक्रिप्शन है ये इनिशिएट तब होता है जब हमारे पास क्या होता है कि दो न्यूक्लियोटाइड जो है आरएनए के दो न्यूक्लियोटाइड में हमारे पास पहला फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड जब बनता है तो हम उसको बोलते हैं कि इनिशिएशन जो रिएक्शन है, इनिशिएशन जो फेज है वो स्टार्ट हो गया। तो दो हमारे पास न्यूक्लियोटाइड जो आरएनए के दो न्यूक्लियोटाइड है, जैसे हमने बात की कि हमारे पास डीएनए से जो है आरएनए बनता है, तो जो आरएनए के पहले दो न्यूक्लियोटाइड के बीच में पहला फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड जब बनेगा तो उसे हम बोलेंगे कि हमारे पास इनिशिएशन जो फेज है वो स्टार्ट हो गया। तो यहाँ सबसे पहले हमारे पास जो कॉम्प्लेक्स बनता है वो बनता है, सबसे पहले हमारे पास क्या होता है कि आरएनए पॉलीमरेज जो है वो जाके बाइंड होता है प्रमोटर पे, ठीक है, और इनिशिएशन रिएक्शन को स्टार्ट करता है। तो जो पहला कॉम्प्लेक्स होता है वो उसे हम बोलते हैं closed binary complex. Closed binary complex बनता है जब हमारे पास आरएनए पॉलीमरेज जो है बाइंड करता है किस पे, प्रमोटर पे जाके बाइंड करता है, उसे हम क्लोज बाइनरी कॉम्प्लेक्स बोलते हैं। क्लोज इसलिए बोलते हैं क्योंकि यहाँ पे डीएनए डुप्लेक्स जो है, इनिशियली हम बात करें तो डीएनए डुप्लेक्स जो है ये five dash to three dash direction and three dash to five dash direction, three dash to five dash direction, तो ये हमारे पास क्लोज होता है। तो क्लोज इनिशियली ये क्लोज होता है इसलिए हम क्लोज बाइनरी कॉम्प्लेक्स बोलते हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्या होता है हमारे पास, अब सिग्मा फैक्टर का बहुत इंपॉर्टेंट, जैसे हमने बताया कि सिग्मा फैक्टर जो है वही हमारे पास हेल्प करता है, आरएनए पॉलीमरेज जो है प्रमोटर रिकॉग्नाइज नहीं कर सकते, तो वो उनको रिकॉग्नाइज करने में हमारे पास जो है आरएनए पॉलीमरेज जो है वो प्रमोटर रिकॉग्नाइज करता है with the help of this sigma factor. तो बहुत इंपॉर्टेंट सिग्मा फैक्टर। तो ये सिग्मा फैक्टर एक्चुअल में करता है कि, कि आरएनए पॉलीमरेज की जो एफिनिटी है प्रमोटर के लिए उसको इंक्रीज करता है, सो that वो जाके उसके साथ बाइंड कर जाए। और फिर क्या होता है हमारे पास, फिर अगर हम बात करें कि जब हमारे पास आरएनए पॉलीमरेज बाइंड कर, तो अब क्या होता है जब हमारे पास आरएनए पॉलीमरेज जो है, आरएनए पॉलीमरेज होलो एंजाइम जब बाइंड करता है डीएनए के साथ और वो कवर करता है 75 से 80 बेस पर, तो 75 से 80 बेस पर वो कवर करता है, तो वो क्लोज कॉम्प्लेक्स जो है वो कन्वर्ट हो जाता है ओपन कॉम्प्लेक्स में। तो ओपन कॉम्प्लेक्स में वहाँ पे बनता है ट्रांसक्रिप्शन बबल। तो हम इसको हम आपको डायग्रामेटिकली भी बता सकते हैं कि हमारे पास इनिशियली ये ऐसे हमारे पास ये डीएनए स्ट्रैंड था, डबल स्ट्रैंडेड डीएनए थी, इसके दोनों जो स्ट्रैंड बताई गई हैं कोडिंग स्ट्रैंड और टेम्पलेट स्ट्रैंड। तो सबसे पहले हमारा जो कॉम्प्लेक्स बनेगा वो बनेगा क्लोज बाइनरी कॉम्प्लेक्स, जब हमारे पास आरएनए पॉलीमरेज यहाँ पे इसके साथ बाइंड करता है अलॉन्ग विद सिग्मा फैक्टर, तो क्लोज बाइनरी कॉम्प्लेक्स, क्योंकि ये स्टार्टिंग में हमारे पास जो है वो डुप्लेक्स में होता है डीएनए। अब क्या होगा कि जब ये डी आरएनए पॉलीमरेज जो है, ये आरएनए पॉलीमरेज जब हमारे पास कितने बेस पर, जब 75 से 80 बेस पे, 75 से 80 बेस पे जब ये कवर कर लेता है, कवर करने के बाद हमारे पास क्या होता है कि ये जो क्लोज कॉम्प्लेक्स है ये कन्वर्ट हो जाता है ओपन कॉम्प्लेक्स में। आप ये देख सकते हो ये ट्रांसक्रिप्शन बबल बन गया, ये जो बबल बन गया बीच में, ये पूरा का पूरा ट्रांसक्रिप्शन बबल बन जाता है यहाँ पे। तो ट्रांसक्रिप्शन बबल बन जाता है तो उसको हम बोलेंगे तब कि वो ओपन कॉम्प्लेक्स में कन्वर्ट हो गया, क्योंकि यहाँ पे हमारे पास क्या हो गया कि जो डबल स्टैंडर्ड डीएनए है, आपने देखा यहाँ पे कि इनिशियली हमारे पास ये डबल स्टैंडर्ड डीएनए था, अब ये डबल स्टैंडर्ड डीएनए इस रीजन पे जहाँ पे आरएनए पॉलीमरेज बाइंड हुआ है ये ओपन हो गया, यहाँ पे ये ट्रांसक्रिप्शन बबल बन गया और ये सिंगल स्टैंडर्ड डीएनए में कन्वर्ट हो गया, इसलिए हम इसको ओपन कॉम्प्लेक्स बनेंगे। ओपन कॉम्प्लेक्स के बाद क्या होगा कि हमारे पास यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप ये होता है कि हमारे पास पहले दो न्यूक्लियोटाइड इंट्रोड्यूस हो जाते हैं, इनकॉर्पोरेट हो जाते हैं, फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड बनता है उनके बीच में, तो फिर हम ओपन कॉम्प्लेक्स को जो है वो कन्वर्ट हो जाता है इसमें टर्नरी कॉम्प्लेक्स में, जिसमें हमारे पास आरएनए भी आ जाता है, डीएनए भी आ जाता है और एंजाइम भी आ सक-, आ जाता है। आप देख सक-, देख सकते हो यहाँ पे कि हमारे पास ये डीएनए तो है ही है, डीएनए तो है ही, डीएनए की टेम्पलेट है, डीएनए ये है। उसके बाद हमारे पास ये जो पहला फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड बना है ये है, उस पर आरएनए पॉलीमरेज भी है, तो इस कॉम्प्लेक्स को हम बोलते हैं टर्नरी कॉम्प्लेक्स। उसके बाद हमारे पास यहाँ पे आ जाता है नेक्स्ट कॉन्सेप्ट किसका, कि जब हमारे पास ये अबॉर्टिव इनिशिएशन का, जब हमारे पास ये जो आरएनए सिंथेसिस ये फ्रिक्वेंटली अबॉर्ट होती रहती है, जब हमारे पास टेन न्यूक्लियोटाइड जब ज्वाइंट हो जाते हैं उसके बाद ये अबॉर्ट हो जाती है आरएनए सिंथेसिस, जिसे हम अबॉर्टिव इनिशिएशन भी बोलते हैं, अबॉर्टिव इनिशिएशन भी बोलते हैं, ठीक है। उसके बाद फिर क्या होता है, एक बार हमारे पास आरएनए पॉलीमरेज जो है वो आरएनए को बना लेता है, अप्रोक्सीमेटली टेन बेस पे जो है बन जाते हैं। उसके बाद एक स्टेबल मतलब एक टर्नरी कॉम्प्लेक्स जब बन जाता है तो हमारे पास इनिशिएशन जो फेज है वो एंड हो जाता है। तो वो प्रमोटर को भी क्या करते हैं, क्लियर करते हैं by extending the chain. RNA chain को एक्सटेंड करने के बाद वो प्रमोटर को वहाँ से क्लियर कर देते हैं। तो यहाँ पे जो आरएनए की सिंथेसिस है उस, उसके लिए हमें, जैसे हमने बात की थी कि हमारे पास डीएनए रेप्लिकेशन में पास प्राइमर की ज़रूरत पड़ती है, प्राइमर की रिक्वायरमेंट होती है वहाँ पे, तो यहाँ पे एज सच यहाँ पे प्राइमर की रिक्वायरमेंट नहीं होती है आरएनए की सिंथेसिस के लिए। लेकिन आरएनए की सिंथेसिस के लिए RNA polymerase along with sigma factor जो है वो इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं प्रमोटर को ऑर्गेनाइज करने में। फिर हमारे पास जो है न्यूक्लियोटाइड्स को ऐड करते रहते हैं फर्दर, जो हम इलोंगेशन में पढ़ेंगे। तो ये जो है ये हमारे पास पूरा का पूरा ये लास्ट में मैंने आपको बता दिया कि हमारे पास क्लोज कॉम्प्लेक्स होता है, उसके बाद binder open complex, close binary complex, फिर ओपन कॉम्प्लेक्स, फिर टर्नरी कॉम्प्लेक्स। फाइनली हमारे पास जब हमारे पास चेन एक्सटैंड हो जाती है, कुछ चेन एक्सटैंड हो जाती है और प्रमोटर फाइनली यहाँ से क्लियर हो जाता है। सिग्मा फैक्टर एक बार रिकॉग्नाइज करने को, प्रमोटर रिकॉग्नाइज करने के बाद जब इनिशिएट हो जाती है हमारे पास आरएनए सिंथेसिस जो है कुछ छोटी सी चेन बन जाती है, तो हमारे पास क्या होता है कि बाद में प्रमोटर क्लियर हो जाता है, सबके सब जो फैक्टर्स हैं वो क्या हो जाते हैं यहाँ से क्लियर हो जाते हैं। तो इनिशिएशन फेज अब जो है इस तरीके से एंड हो जाता है यहाँ पे। उसके बाद नेक्स्ट फेज जो है हमारे पास वो इलोंगेशन का फेज आता है। इलोंगेशन फेज में हमारे पास क्या होता है कि इलोंगेशन में हमारे पास ट्रांसक्रिप्शन बबल जो बन गया, जो मैं बताती थी ओपन कॉम्प्लेक्स में जो ट्रांसक्रिप्शन बबल बनता है वो हमारे पास मूव करता रहता है along with the disruption of DNA structure जो है वहाँ पे क्या होता है, जैसे जैसे वो ट्रांसक्रिप्शन बबल मूव करता रहेगा तो हमारे पास जो डबल स्ट्रैंड डीएनए है वो ओपन होगा इसमें ओपन सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए में। तो उसके तो इलोंगेशन में सब अब क्या होता है हमारे पास इलोंगेशन में जो है ट्रांसक्रिप्शन बबल जो है वो मूव करता रहता है और जो डीएनए है, डीएनए की स्ट्रैंड जो है डबल स्ट्रैंडेड डीएनए जो हेलिक्स डबल हेलिक्स में होता है वो कन्वर्ट होता रहता है किसमें, सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए में ड्यूरिंग इलोंगेशन। तो ये जो एंजाइम है हमारे पास आरएनए पॉलीमरेज, ये क्या करता है कि डीएनए के स्ट्रैंड पे मूव करता रहता है और एक्सटेंड करता है आरएनए की चेन को, ठीक है। उसके बाद हमारे पास यहाँ पे आरएनए पॉलीमरेज जो है जैसे कि जैसे ही मूव करता रहता है, मूव करता है हमारे पास डीएनए टेम्पलेट पे, तो ये क्या करता है हमारे पास, ये अनवाइंड करता रहता है डीएनए हेलिक्स को। उसमें बोला कि वो डबल स्टैंडर्ड में होगा, वो सिंगल स्टैंडर्ड में कन्वर्ट करेगा, क्योंकि जैसे जैसे ट्रांसक्रिप्शन बबल जो है मूव करेगा तो वो हमारे पास वहाँ ट्रांसक्रिप्शन बबल के मूव करने से क्या होगा कि हमारे पास वो सिंगल स्टैंडर्ड में कन्वर्ट हो जाएगा। उससे क्या होगा कि टेम्पलेट के नए सेगमेंट्स जो है वो एक्सपोज होंगे इन सिंगल स्टैंडर्ड कंडीशन में और वहाँ पे न्यूक्लियोटाइड्स ऐड होते जाएँगे। तो न्यूक्लियोटाइड्स जो है वो यहाँ पे ऐड होंगे थ्री डैश एंड पे। आरएनए जो चेन है उसका हमने बोला कि आरएनए चेन का हमारे पास एक फाइव डैश एंड होगा और थ्री डैश एंड होगा। थ्री डैश जो एंड हाइड्रोक्सिल एंड होता है इसका, यहाँ पे न्यूक्लियोटाइड जो है वो ऐड होते रहते हैं और बनाएगा हमारे पास क्या वहाँ पे डीएनए आरएनए हाइब्रिड। उसके बाद हमने बोला कि जो आरएनए डीएनए हाइब्रिड है with in the open complex वो approximately eight to nine base pair का होता है और ड्यूरिंग ईच न्यूक्लियोटाइड एडिशन हमारे पास जैसे ही हमारे पास न्यूक्लियोटाइड जैसे ऐड होते रहते हैं, हर एक न्यूक्लियोटाइड ऐड होने पर हमारे पास बीटा और गामा जो फॉस्फेट है वो रिमूव्ड होते जाएँगे। इनकमिंग जो आने वाले हमारे पास न्यूक्लियोटाइड उनमें से हमारे पास बीटा और गामा फॉस्फेट जो है वो वहाँ से रिमूव हो जाएँगे और अल्फा जो फॉस्फेट है वो उनके साथ अटैच होता जाएगा, उनके साथ जुड़ता जाएगा और बीटा और गामा जो सब यूनिट्स हैं वो हमारे पास वहाँ से रिमूव होंगे। और हमारे पास जो हाइड्रोक्सिल ग्रुप है थ्री डैश कार्बन पे न्यूक्लियोटाइड के, वो भी वहाँ से क्या होगा, वो भी रिमूव होगा। और ओवरऑल जो हमारे पास अगर हम रिएक्शन का रेट बात बात करें, रिएक्शन के रेट की किस रेट के साथ चलेगी, तो हमारे पास अप्रॉक्सीमेटली फोर्टी न्यूक्लियोटाइड जो है एक सेकंड में ऐड होते जाएँगे, ठीक है। तो यहाँ पे डायग्रामेटिकली बताया कि आप देख सकते हो यहाँ पे transcription initiation start start site है, उसके बाद ये ट्रांसक्रिप्शन बबल है, यहाँ पे स्टार्ट स्टार्टिंग में ये छोटी सी चेन बनी है, फिर जैसे जैसे मूव करते हैं देखो चेन की जो लेंथ है आप देख सकते हो यहाँ पे क्या हो रही है, इंक्रीज हो रही है। ट्रांसक्रिप्शन के ट्रांसक्रिप्शन बबल जो है जैसे मूव करता जा रहा है आगे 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 मूव करता जा रहा है, तो हमारे पास जो चेन है हमारे पास आरएनए की चेन जो है वो एक्सटेंड करती जा रही है। उसके बाद अगर हम बात करें इलोंगेशन में हमारे पास जो है आर आरएनए पॉलीमरेज जो है हमारे पास जैसे जैसे ये ट्रांसक्राइब करेगा डीएनए को, अनवाइंडिंग रिवाइंडिंग वहाँ पे ये दोनों चीज़ें जो है साथ बस साथ चलेंगी, ठीक है। आरएनए पॉलीमरेज के साथ साथ यहाँ पे दो और एंजाइम्स जो है इन्वॉल्व होते हैं, गाइरेज और दूसरा टोपोआइसोमरेज फर्स्ट। तो ये दो एंजाइम्स यहाँ पे रिस्पॉन्सिबल होते हैं, ये भी इन्वॉल्व होते हैं यहाँ पे। और यहाँ पे एक एंटीबायोटिक आपको याद है, कॉर्डिसेपिन जो एक एंटीबायोटिक है, कॉर्डिसेपिन जो है एक एंटीबायोटिक, ये क्या करती है, इसमें हमारे पास three dash hydroxyl group lack करता है। ये जो ये हमारे पास इन एंटीबायोटिक है कॉर्डिसेपिन, इसमें थ्री डैश हाइड्रोक्सिल ग्रुप नहीं होता है, जिसकी वजह से ये क्या करता है, ये लॉन्गेशन जो है, लॉन्गेशन को जो है इनहिबिट करता है। तो ये जो है यहाँ से क्वेश्चन पूछा गया है कि कौन सा जो एंटीबायोटिक है लॉन्गेशन को इनहिबिट करने वाला, वो कॉर्डिसेपिन है, क्योंकि it lacks three dash hydroxyl group. तो ये इंपॉर्टेंट है यहाँ पे। उसके बाद हमारे पास अगर हम बात करें लास्ट जो प्रोसेस है हमारे पास वो है ये स्ट्रक्चर भी दिया गया है कॉर्डिसेपिन का, आप देख सकते हो, इंपॉर्टेंट नहीं है। लेकिन उसके बाद हमारे पास लास्ट जो फेज है हमारे पास, लास्ट स्टेज जो है टर्मिनेशन का, ट्रांसक्रिप्शन का, वो है टर्मिनेशन। क्योंकि टर्मिनेशन में हमारे पास क्या होता है कि इनिशियल जैसे हमने इनिशिएशन बात की थी कि हमें उस पोजीशन को रिकॉग्नाइज करना है, उस पॉइंट को रिकॉग्नाइज करना है जहाँ से ट्रांसक्रिप्शन स्टार्ट होगी। उसके बाद जैसे अगर हम ट्रांस टर्मिनेशन की बात करें, टर्मिनेशन में हमें वो पॉइंट को रिकॉग्नाइज करना है जहाँ पे कोई फर्दर बेसिस जो है वो चेन में ऐड ना हो। मीन्स कि हमने टर्मिनेट करना है, हमारा, हमें फाइनल प्रोडक्ट चाहिए, आरएनए ट्रांसक्रिप्ट चाहिए और हमने जो प्रोसेस है इसका ट्रांसक्रिप्शन का उसको एंड करना है। तो उसी प्रोसेस को हम टर्मिनेशन बोलते हैं। वो जो सीक्वेंसेस यहाँ पे इन्वॉल्व होती हैं इस रिएक्शन में उसको हम टर्मिनेटर सीक्वेंसेस बोलते हैं। आप देख सकते हो यहाँ पे टर्मिनेटर सीक्वेंसेस दी गई हैं। उसके बाद इस पॉइंट पे क्या होगा, जैसे वो टर्मिनेटर सीक्वेंसेस पे पहुंचेगा तो हमारे पास जो आरएनए पॉलीमरेज है वो फर्दर जो न्यूक्लियोटाइड जैसे कि लॉन्गेशन में इनिशिएशन वो ऐड करता जा रहा है, तो अब टर्मिनेशन पे जैसे कोई टर्मिनेटर सीक्वेंसेस पहुंच जाएंगे, फर्दर हमारे पास जो एंजाइम है वो न्यूक्लियोटाइड ऐड करना बंद कर देगा। ठीक है, तब हम समझ जाएंगे और हमारे पास फाइनली जो कंप्लीटेड प्रोडक्ट है, हमारे पास आरएनए ट्रांसक्रिप्ट है, वो हमें मिल जाएगा। और वो जो ट्रांसक्रिप्ट है वो हमारे पास जब बन जाएगा फुल्ली, हमारे पास वो बन जाएगा, वहाँ पे वो डिसोसिएट हो जाएगा उस आरएनए टेम्पलेट से। इनिशियल वो आरएनए डीएनए का हाइब्रिड बना रहा था और फाइनली टर्मिनेशन पे वो क्या हो जाएगा, वहाँ से डिसोसिएट भी हो जाएगा। तो टर्मिनेशन की अगर हम बात करें तो टर्मिनेशन हमारे पास यहाँ पे दो तरह की टर्मिनेशन होती है, एक होती है इंट्रिंसिक टर्मिनेशन और दूसरी जो टर्मिनेशन है वो हमारे पास होती है रो डिपेंडेंट टर्मिनेशन। तो सबसे पहले हम बात करेंगे इंट्रिंसिक टर्मिनेशन की। तो इंट्रिंसिक टर्मिनेशन में क्या होता है कि इंट्रिंसिक टर्मिनेटर क्या होते हैं, यहाँ पे क्या होता है एक्चुअल में, यहाँ पे जो ग्रोइंग ट्रांसक्रिप्ट है जो डीएनए टेम्पलेट साथ जुड़ी हुई है उसमें क्या हो जाएगी, डिस्टेबलाइजेशन आ जाएगी। वो डिस्टेबलाइजेशन इसलिए आती है क्योंकि यहाँ पे क्या होता है कि जो इंट्रिंसिक टर्मिनेटर है उसमें हमारे पास GC rich inverted repeats present होती है। मैं आपको यहाँ डायग्रामेटिकली बता सकती हूँ कि ये जो है हमारे पास ये है, ये हमारे पास जो इंट्रिंसिक टर्मिनेटर है, जब ये सीक्वेंस यहाँ पे प्रेजेंट होगी, जब हमारे पास जैसे हमने बात की कि वो जो आरएनए पॉलीमरेज मूव करते करते जब इन सीक्वेंस पे पहुंचेगा, ऐसे सीक्वेंस पे पहुंचेगा, इन ये हमारे पास टर्मिनेटर सीक्वेंस पहुंचेगा जिसपे क्या होगा हमारे पास जीसी रिच, आप देख सकते हो जीसी इन्वर्टेड रिपीट्स प्रेजेंट है यहाँ पे। कि ये इन्वर्टेड रिपीट्स इसलिए क्योंकि आप देख सकते हो कि ये जो सीक्वेंस और ये सीक्वेंस जो है जब ये आपस में एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्री हैं तो ये कॉम्प्लीमेंट्री बेस पेयरिंग शो करेंगी, जिसकी वजह से ये hair pin loop like structure यहाँ बन जाएगा, विच इज फॉलोड बाय उसके बाद यहाँ पे you rich reason भी आ रहा है, you rich reason भी आ रहा है। तो ये जो जीसी रिच जो इन्वर्टेड सीक्वेंस है जिसकी वजह से हेयर पिन लूप बन जाएगा और हेयर पिन लूप बनने की वजह से यहाँ पर टर्मिनेशन जो है हमारे पास जो ट्रांसक्रिप्शन है वो एंड हो जाएगी, टर्मिनेट हो जाएगी, जिससे हमारे पास ट्रांसक्रिप्शन जो प्रोसेस फाइनली हमारे पास एंड हो जाएगा और हमारे पास फाइनली ट्रांसक्रिप्ट जो है हमें मिल जाएगा। तो इस तरीके से ये एक प्रोसेस है हमारे पास टर्मिनेशन का, जिसे हम इंट्रिंसिक टर्मिनेशन या इंट्रिंसिक टर्मिनेटर सीक्वेंसेस को बोलते हैं और टर्मिनेशन प्रोसेस को बोलते हैं। तो सेकंड जो प्रोसेस है हमारे पास टर्मिनेशन का वो रो डिपेंडेंट, रो डिपेंडेंट टर्मिनेशन। तो रो डिपेंडेंट टर्मिनेटर में या टर्मिनेशन में हमारे पास क्या होता है कि यहाँ पे एक प्रोटीन इन्वॉल्व, जिसे हम रो प्रोटीन बोलते हैं। तो रो प्रोटीन यहाँ पे इन्वॉल्व होता है और वो रो प्रोटीन जो है हमारे पास वो एक्ट करता है एज ए हेलिकेस, हेलिकेस और वो जिसकी वजह से वो क्या करता है आरएनए डीएनए का जो कॉम्प्लेक्स है उसको डिसरप्ट करता है वहां से। ठीक है, तो।
ये जो हमारे पास हमने बात की रो प्रोटीन की, ये क्या करता है रट साइड पे, आरएनए की रट साइड पे जाके बाइंड करता है और मूव करता है along the five dash to three dash direction. जैसे ये आरएनए डीएनए के हाइब्रिड तक पहुंचेगा आरएनए पॉलीमरेज पे, तो वहाँ से ये रिलीज हो जाएगा, वहाँ से ये रिलीज हो जाता है, आरएनए को वहाँ से रिलीज करता है डीएनए से। ये जो रो प्रोटीन है वहाँ से क्या करता है, जैसे ये सीक्वेंस आरएनए डीएनए के हाइब्रिड तक पहुंचेगा, वहाँ पे क्या करेगा ये हमारे पास, जो है ये, ये जो रो प्रोटीन है ये क्या करेगा, वहाँ से आरएनए को वहाँ से डिसोसिएट करवाएगा डीएनए से। इस तरीके से यहाँ पे टर्मिनेशन हो जाएगी, टर्मिनेशन हो जाएगी, हमारे पास फाइनल प्रोडक्ट मिल जाएगा, ट्रांसक्रिप्ट मिल जाएगा। तो इस तरीके से इस प्रोसेस को हम बोलते हैं रो डिपेंडेंट टर्मिनेशन। और जो हमारे पास रट साइट है ये रिच होती हैं सी रेजिड्यूज में और पोर होती हैं जी रेजिड्यूज में। तो उसके बाद फाइनल सेकंड जो हमारे पास अब आ जाता है, हमने प्रोकैरियोटिक ट्रांसक्रिप्शन की बात कर ली, अब हमारे पास आती है यूकैरियोटिक ट्रांसक्रिप्शन। तो यूकैरियोटिक ट्रांसक्रिप्शन में हमारे पास क्या आ जाता है कि सबसे पहले हम बात करेंगे, जैसे हमने बोला कि प्रोकैरियोटिक ट्रांसक्रिप्शन में हमारे पास एक ही आरएनए पॉलीमरेज जो है वो रिस्पॉन्सिबल होता है तीनों तरह के आरएनए बनाने में, आर आर एन ए हो गया, एम आर एन ए हो गया या टी आर एन ए हो गया। लेकिन यहाँ पे यूकैरियोटिक ट्रांसक्रिप्शन की अगर हम बात करें, थोड़ा कॉम्प्लेक्स प्रोसेस होता है, यहाँ पे बहुत सारे एडिशनल प्रोटीन्स और ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर्स बहुत सारे इन्वॉल्व होते हैं। और यहाँ पे अगर हम आरएनए पॉलीमरेज की बात करें तो हमारे पास यहाँ थ्री डिफरेंट आरएनए पॉलीमरेज जो है इन्वॉल्व होते हैं। वाइल अगर हम prokaryotes की बात करें तो prokaryotes में हमारे पास एक ही आरएनए पॉलीमरेज इन्वॉल्व होता है, लेकिन यहाँ पे eukaryotes में हमारे पास तीन डिफरेंट आरएनए पॉलीमरेज इन्वॉल्व होते हैं, RNA pol first, second and third. तो इनके जो है ये अलग अलग आरएनए जो आरएनए पॉलीमरेज हैं अलग अलग आरएनए भी बनाते हैं। तो सबसे पहले अगर हम आरएनए फर्स्ट की बात करें तो आरएनए फर्स्ट जो है हमारे पास वो बनाता है हमारे पास R R N A. Most of the R R N A जो है वो बनाता है हमारे पास RNA pol first, except five S R R N A, ठीक है। उसके बाद हमारे पास आरएनए पोल सेकंड जो है वो एम आर एन ए बनाता है, most of S R S N S N R N As बनाता है। और यहाँ पे S N R N A की एक्सेप्शन जो है वो आती है U six S R N A जो है वो नहीं बनाते, ठीक है, पोल सेकंड। उसके बाद में पोल थर्ड की अगर हम बात करें, पोल थर्ड जो हमारे पास ये बहुत सारे टी आर एन ए बनाता है। उसके बाद जो हमने एक्सेप्शन फर्स्ट और सेकंड में पढ़ी कि five S R N A हमारे पास फर्स्ट में आती है वो नहीं बनाता, तो वो हमारे पास थर्ड बनाता है। और U six S R N A R N A pol second नहीं बनाता, वो थर्ड बनाता है। तो इस तरीके से आपको ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, यहाँ से बहुत बहुत बार क्वेश्चन है, ये आपको याद रखना है कि हमारे सबसे पहले मैं आपको दोबारा से बता दूं कि जो आरएनए पोल फर्स्ट है, आरएनए पोल फर्स्ट जो है हमारे पास वो बनाता है, वो बनाता है हमारे पास आरएनए पोल फर्स्ट जो है वो हमारे पास बनाता है R R N A, R R N A बनाता है। इस तरीके से आरएनए पोल सेकंड जो है वो हमारे पास बनाता है एम आर एन ए, और जो हमारे पास आरएनए पोल थर्ड है वो बनाता है टी आर एन ए, ठीक है। तो ये आपको ना आर एम टी, R M T first second और थर्ड। और इसमें भी एक्सेप्शंस आ जाती हैं, जैसे हमने बोला कि जो फर्स्ट में हमारे पास हमने बोला कि जो S N R N A है five S R R N A, five S R R N A और U six S N R S N R N A जो है ये भी हमारे पास पॉल थर्ड ही बनाता है। ये आपको याद ना R M T R N A first second third और R M T R R N A, M R N A और टी आर एन ए। तो ये three three important R N A polymerase जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको ये बहुत ही अच्छे से आती है, क्योंकि यहाँ से बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया। उसके बाद हमारे पास यहाँ पे आ जाता है कि अगर हम यूकैरियोटिक पॉलीमरेज सेकंड की बात करें तो यहाँ पे ये बना होता है ट्वेल्व सब यूनिट से, ठीक है। और इसके अंदर क्या होता है आप देख सकते हो, इसके अंदर हमारे पास ये जो आरएनए पॉल सेकंड है ये हमारे पास प्रोकैरियोटिक से किस तरीके से डिफरेंट है, यहाँ पे हेप्टाइड रिपीट्स आ जाती है। ये भी यहाँ पे भी क्वेश्चन पूछा कि एक हमारे पास यूकैरियोटिक पॉल सेकंड में कौन सी सीक्वेंस होती है, यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन दिए गए थे और ये सीक्वेंस आपको याद रखनी पड़ेगी। यहाँ पे tyrosine serine proline, tyrosine serine proline, tyrosine serine proline, threonine serine proline serine, ये सीक्वेंस यहाँ पे प्रेजेंट होती है, हेप्टाइड सीक्वेंस प्रेजेंट होती है। Tyrosine serine proline threonine serine proline serine, तो ये हमारे पास हेप्टाइड सीक्वेंस यहाँ प्रेजेंट होती है यूकैरियोटिक पॉल सेकंड में, ठीक है। उसके बाद हमारे पास यहाँ पे भी एक इंपॉर्टेंट चीज़ आ गई, यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है, मैं आपको बता सकती हूँ कि अल्फा मैनिटिन जो है एक हमारे पास एक टॉक्सिन है अल्फा मैनिटिन, उस, उसके लिए जो है उससे हमारे पास ये पॉल फर्स्ट सेकंड और थर्ड की सेंसिटिविटी कैसी है, हमारे पास अल्फा मैनिटिन सेंसिटिविटी जो है इन तीनों पॉलीमरेज की किस तरीके से है, कौन सा ज़्यादा सेंसिटिव है, कौन सा कम है, कौन सा रेजिस्टेंट है, तो ये हम याद देख सकते हैं। पॉल फर्स्ट की अगर हम बात करें तो ये रेजिस्टेंट होता है टू अल्फा मैनिटिन, ठीक है। अल्फा मैनिटिन जो एक टॉक्सिन है, ठीक है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे इसका दिया गया कि ये पॉइजनस मशरूम बनाता है जिसे हम बोलते हैं अमेनिटा फाइलॉइड्स, ठीक है, जिसे हम बोलते हैं डेथ कैप या फिर डिस्ट्रॉइंग एंजल भी उसको बोलते हैं। तो ये अल्फा मैनिटिन सेंसिटिविटी की बात करें तो पॉल फर्स्ट जो यहाँ से क्वेश्चन पूछा गया है, यहाँ से क्वेश्चन पूछा गया है तो अल्फा मैनिटिन की सेंसिटिव जून 2015 में यहाँ से क्वेश्चन पूछा गया है कि हमारे पास बताओ पॉल फर्स्ट की कैसी सेंसिटिविटी है, सेकंड की है, थर्ड कैसी की। तो फर्स्ट जो है हमारे पास वो रेजिस्टेंट होता है, पहला रेजिस्टेंट होता है तो उसको कोई इफेक्ट नहीं होता है। सेकंड जो है सबसे ज़्यादा सेंसिटिव जो है पॉल सेकंड होता है और थर्ड जो है वो मॉडरेटली सेंसिटिव होता है, इन बिटवीन ज़्यादा सेंसिटिव भी नहीं होता, ज़्यादा रेजिस्टेंट भी नहीं होता, तो मॉडरेटली सेंसिटिव होता है, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से 2015 में क्वेश्चन पूछा गया है। तो ये आपको ये अल्फा मैनिटिन की सेंसिटिविटी जो है यहाँ से याद रखनी है, कौन सा ज़्यादा सेंसिटिव है, कौन सा रेजिस्टेंट है, कौन सा मॉडरेटली सेंसिटिव है, ठीक है। उसके बाद हमारे पास यहाँ पे in addition to first and second third, हमने तीन पॉलीमरेज पढ़े कि फर्स्ट सेकंड और थर्ड यूकैरियोटिक प्रेजेंट होते हैं। इन एडिशन टू दीज हमारे पास दो और हमारे पास आरएनए पॉल पॉलीमरेज यहाँ प्रेजेंट होते हैं, वो होते हैं in case of plant genome, ये प्लांट जीनोम में प्रेजेंट होते हैं। तो फोर्थ जो है वो S I R N A की बायोजेनेसिस करवाता है और जो फिफ्थ वन है वो किसकी करवाता है, वो जनरेट करता है the target for R N A directed D N A methylation. तो ये आ जाता है हमारे पास प्लांट जीनोम में। In addition to these three हमारे पास ये जो है pol first four and five भी प्रेजेंट होता है। उसके बाद ये इंपॉर्टेंट ये इंपॉर्टेंट टेबल है, आपको याद रखना, बहुत ही अच्छे से ये टेबल आपको याद रखना पड़ेगा कि हमारे पास आरएनए फर्स्ट में कौन कौन से प्रोडक्ट बनते हैं, सेकंड में कौन से बनते हैं और थर्ड में कौन से बनते हैं। ये आपको बहुत ही अच्छे से आपको आपको याद रखना पड़ेगा। यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है, यहाँ से बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया। उसके बाद हमारे पास यहाँ पे अगर हम बात करें यूकैरियोटिक प्रमोटर की, तो यूकैरियोटिक जैसे हमने प्रोकैरियोटिक प्रमोटर की बात की, प्रोकैरियोटिक प्रमोटर में कि जो हमारे पास कौन कौन सी सीक्वेंसेस प्रेजेंट होती हैं, ठीक है, तो माइनस टेन और माइनस थर्टी फाइव बॉक्स हमने पढ़ा था। वैसे ही यूकैरियोटिक प्रमोटर में हमारे पास जो इंपॉर्टेंट है वो है आरएनए पॉल सेकेंड, ठीक है। तो ये आप देख सकते हो RNA pol second promoter important है, तो यही इन्वॉल्व होता है मोस्टली। तो आरएनए पॉल सेकंड जो प्रमोटर है ये हमारे पास आप देख सकते हैं यहाँ पे कोर प्रमोटर जिसे हम बोलते हैं, ये दो सेगमेंट से मिलकर बना है, एक माइनस थर्टी जिसे हम टाटा बॉक्स बोलते हैं, माइनस थर्टी जिसे हम टाटा बॉक्स बोलते हैं, थर्टी को टाटा बॉक्स बोलते हैं, इसकी सीक्वेंस भी दी है यहाँ पे। और सेकंड जो है इनिशिएटर सीक्वेंस होती है प्लस वन पे, प्लस वन पे हमारे पास जो है वो इनिशिएटर सीक्वेंस होती है और माइनस थर्टी पे हमारे पास टाटा बॉक्स होता है, ठीक है। उसके बाद हमारे पास in addition to these two promoter core promoter elements हमारे पास यहाँ पे जिसको हम बोलते हैं टाटा बॉक्स इनिशिएटर सीक्वेंस बोला, इनके अलावा हमारे पास दो और होती हैं, और भी हमारे पास यहाँ पे रेगुलेटरी सीक्वेंसेस प्रेजेंट होती हैं, रेगुलेटरी सीक्वेंसेस पर बाइंड करते हैं रेगुलेटरी प्रोटीन्स, ठीक है। तो वो जो रेगुलेटरी सीक्वेंसेस जो होती हैं यहाँ पे वो होती हैं, आप देख सकते हो कैट बॉक्स है, कैट बॉक्स की हमें दी है, जीसी बॉक्स जिसे हम बोलते हैं, जीसी बॉक्स बोलते हैं, कैट सॉरी कैट बॉक्स होता है और जीसी बॉक्स होता है, दो बॉक्स होते हैं, कैट बॉक्स होता है, जीसी बॉक्स होता है, ठीक है। कैट बॉक्स और जीसी बॉक्स जो है ये हमारे पास रेगुलेटर सीक्वेंसेस होते हैं और उनके साथ जो रेगुलेटर प्रोटीन्स बाइंड करते हैं, जैसे कैट बॉक्स के साथ जो रेगुलेटर प्रोटीन जो है एक्टिवेटर जो बाइंड करते हैं वो एन एफ वन और एन एफ वाई है, और जीसी बॉक्स के जो बाइंड करते हैं वो एस पी वन एक्टिवेटर है। तो यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जाता है, आपको याद रखना है। उसके बाद नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है, अब हम बात करेंगे कि यूकैरियोटिक में जो ट्रांसक्रिप्शन जो होती है उसके थ्री डिफरेंट फेजेस। तो इनिशिएशन जो है वो बहुत कॉम्प्लेक्स होती है इन केस ऑफ, अगर हम बात करें यूकैरियोट्स में तो बहुत कॉम्प्लेक्स होती है। तो वो किस तरीके से होती है यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे जो आरएनए पॉल सेकेंड होता है इन केस ऑफ eukaryotes, उसका जो आरएनए पॉल सेकेंड है यहाँ पे वो ट्रांसक्रिप्शन इनिशिएट नहीं होती है, ऐसे नहीं होती जैसे हमने prokaryotes में पढ़ी थी खुद ब खुद हो जाती है। आरएनए और वहाँ पे सिग्मा फैक्टर जो है वो आरएनए पॉलीमरेज से बाइंड करेगा तो वो उसको रिकॉग्नाइज करेगा तो स्टार्ट कर देगा ट्रांसक्रिप्शन। यहाँ पे यहाँ पे हमें चाहिए होते हैं transcription factors in addition to हमारे पास आरएनए पॉलीमरेज, यहाँ पे हमें चाहिए होते हैं ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर्स। तो ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर्स जो चाहिए होते हैं हमारे पास, ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर जो है यहाँ दो तरह के ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर्स होते हैं। एक होते हैं जनरल ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर जिसे हम बेसल ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर बोलते हैं, like T F second D और टी एफ सेकंड हो गए, हम पढ़ेंगे आगे बहुत सारे हमारे पास ट्रांसक्रिप्शन बेसल या फिर जनरल ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर होते हैं जो जीन प्रमोटर के साथ बाइंड करते हैं। दूसरे जो ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर जो होते हैं वो रेगुलेटर ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर होते हैं जो रेगुलेटर सीक्वेंसेस के साथ बाइंड करते हैं, जैसे हमने हांस और साइलेंसर की बात की थी। तो ये सीक्वेंसेस प्रेजेंट होती हैं और ये जो रेगुलेटर सीक्वेंसेस होती है ना, ये रेगुलेटर सीक्वेंसेस हमारे पास जो प्रमोटर है उससे हंड्रेड हंड्रेड से भी ज़्यादा किलो बेसिस के डिफरेंस पे ये प्रेजेंट होती है, बहुत दूर होती हैं, ठीक है। तो ये हमारे पास रेगुलेटरी सीक्वेंस प्रेजेंट होती है जहाँ पे एक्टिवेटर या फिर रिप्रेसर्स जो हैं वो हमारे पास बाइंड करते हैं और हमारे पास उसको रेगुलेट करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ रेगुलेटरी ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर्स दिए गए हमारे पास, सी बी एफ हो गया जैसे कि कैट बाइंडिंग फैक्टर, उसके बाद E B P enhancer binding protein, CREB हो गया, C M P response element binding proteins, S P one हो गया। तो ये किन किन रेगुलेटरी सीक्वेंस से बाइंड करती है, ये भी दिया, कैट के साथ करता है सी बी पी, उसके बाद ई बी पी जो है कैट के साथ करता है, क्रेब जो है C M P response element के सी पी वन जो है जी सी बॉक्स के साथ बाइंड करती है। इंपॉर्टेंट है कि आप याद रख सकते हो। उसके बाद हमारे पास जो ट्रांसक्रिप्शन का जो डिफरेंट स्टेजेस इन्वॉल्व है, तो हमने बोला कि सबसे पहले जो बाइंड करते हैं वो हमारे पास यहाँ पे बाइंड करते हैं कौन सा transcription factor, general transcription factor, इसे हम बेसल ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर बोलते हैं। तो ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर में सबसे पहले जो आ जाता है वो आता है टी एफ सेकेंड डी। तो टी एफ सेकेंड डी जो बेसल ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर है वो हमारे पास बना होता है किससे, वो कॉम्प्लेक्स होता है टाटा बाइंडिंग प्रोटीन का, टी बी पी का, और हमारे पास यहाँ पे TATA binding protein associated factor जिसे हम टैप्स बोलते हैं। तो यहाँ पे आप डायग्राम में सीधा आ जाओगे, इस डायग्राम में हम देखेंगे ये डायग्राम है। तो सबसे पहले जो आता है वो आता है टी एफ सेकेंड डी, सबसे पहले आ जाता है डी, ठीक है, उसके बाद आता है ए, उसके बाद आता है बी, उसके बाद आता है एफ, उसके बाद आता है एच, ठीक है। तो ये आपको याद रखना, कैसे याद रख सकते हो, आपको याद रखना है इसको मेनोमिक्स बना लेना है। द डी से द अमिताभ बच्चन, एफ से हमारे पास फंटास्टिक, ई से इंटरटेनर, एच से है। तो the Amitabh Bachchan fantastic entertainer है, आप बना बना सकते हो। टी एफ सेकंड जो एफ है इसका आरएनए पॉलीमरेज सेकंड जो है बाइंड करता है, तो ये आपने इसका बनाना, आपको याद रखना, सीक्वेंस याद रखनी पड़ेगी कौन सा पहले बाइंड करता है, फिर सेकंड कौन सा है, थर्ड कौन सा, आप रेंडमली नहीं याद रख सकते। तो पहला डी, फिर ए, बी, फिर एफ, फिर ई और H. The Amitabh Bachchan fantastic entertainer है, ठीक है। उसके बाद हमारे पास यहाँ आप टेबल देख सकते हो, इनकी जो हमारे पास जनरल ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर जो है, डिफरेंट जनरल ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर दिए, उनके फंक्शंस दिए, ये आपको इन सबके फंक्शंस याद रखने। और जिसमें से इंपॉर्टेंट जो है ये है कौन सा, सभी इंपॉर्टेंट्स हैं, जो इंपॉर्टेंट है यहाँ से क्वेश्चन भी पूछा गया था, टी एफ सेकंड एच जो है इसकी दो जो एक्टिविटी है, एक तो हेलिकेज एक्टिविटी है, ये क्लोज जो प्रमोटर कॉम्प्लेक्स उसको जो है कन्वर्ट करता है इसमें ओपन प्रमोटर कॉम्प्लेक्स में पहला तो ये इसका हेलिकेज एक्टिविटी ये ओपन करता है, उसको क्लोज से ओपन करता है। सेकंड ये क्या करता है हमारे पास प्रमोटर को क्लियर करता है। प्रमोटर कैसे क्लियर करता है, हमारे पास जो आरएनए पॉलीमरेज, जैसे हम बात करें आरएनए पॉलीमरेज जो ये एंजाइम है, इसका हमारे पास क्या होता है यहाँ पे सी टी टी डोमेन होता है, इसे हम बोलते हैं सी टर्मिनल डोमेन। तो सी टर्मिनल डोमेन की ये करता है phosphorylation, T F second H. T F second H जब इसके साथ बाइंड करता है यहाँ पे तो इसकी करता है फॉस्फोरिलेशन। फॉस्फोरिलेशन करने के बाद ये क्या करता है, प्रमोटर को क्लियर करता है। तो ये भी इसका इंपॉर्टेंट फंक्शन। थर्ड भी इसका इंपॉर्टेंट फंक्शन है कि हमारे पास टी एफ सेकंड एच जो है ये रिपेयर में हेल्प करता है, न्यूक्स न्यूक्लियोटाइड एक्सिशन रिपेयर में हेल्प करता है हमारे पास टी एफ सेकंड एच। तो आप यहाँ से याद रख सकते हो। उसके बाद हमारे पास बहुत ही कॉम्प्लेक्स प्रोसेस होता है। इनिशिएशन की बात करें एज कंपेयर अगर prokaryotes में बात करें prokaryotes का उतना कॉम्प्लेक्स नहीं होता, लेकिन eukaryotes का जो ट्रांसक्रिप्शन इनिशिएशन है बहुत कॉम्प्लेक्स होता है। इलोंगेशन वैसे ही होती है, न्यूक्लियोटाइड्स ऐड होते जाएंगे और फाइनली हमारे पास आ जाता है इसका टर्मिनेशन का टर्मिनेशन का प्रोसेस। यहाँ पे अगर मैं आपको बताऊँ मेडिएटर जो है या मेडिएटर क्या होते हैं, ये आप देख सकते हो। यहाँ पे हमारे पास जो है ये टाटा बॉक्स है, ये हमारे पास इनिशिएटर सीक्वेंस है। तो ये जब हमारे पास टाटा बॉक्स के साथ यहाँ transcription general transcription factor bind करते हैं, आरएनए पॉलीमरेज भी बाइंड करेगा, तो रेगुलेटरी सीक्वेंस में यहाँ पर एक्टिवेटर जो बाइंड करता है, ये एक्टिवेटर क्या करता है कि ये एक्टिवेटर और general transcription factor plus RNA polymerase second, ये तीनों इन दोनों को बाइंड करने में एक्टिवेटर और general transcription factor plus RNA polymerase second का जो कॉम्प्लेक्स है, इनको बाइंड करने में हमारे पास यहाँ हेल्प करते हैं मेडिएटर, ठीक है। मेडिएटर जो है वो एक्टिवेटर और जनरल ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर और आरएनए पॉलीमरेज को बाइंड करने में हेल्प करता है, जिससे क्या होता है कि हमारे पास ट्रांसक्रिप्शन जब ये बाइंड करता है एक्टिवेटर इनके साथ, तो उससे क्या होता है ट्रांसक्रिप्शन का रेट जो है वो इंक्रीज हो जाता है। तो मेडिएटर यहाँ पे इन दोनों को जोड़ने में हेल्प करता है। तो ये आपको वही मेडिएटर का बताया गया यहाँ रोल। उसके बाद टर्मिनेशन की बात करें तो ट्रांसक्रिप्शन की जो टर्मिनेशन है हमारे पास वो पॉल फर्स्ट में कैसे होती है, सेकंड में कैसे होती है, थर्ड में कैसे होती है। तो फर्स्ट में जो है हमारे पास वैसी होती है जो हमने बोला रो डिपेंडेंट होती है। सेकंड में कैसी होती है, थर्ड में कैसी होती है, फिर थर्ड की बताया यहाँ पे थर्ड में जो है वो इंट्रिंसिक टाइप की होती है, क्योंकि यहाँ पॉलीयूरेसिल स्टार्च होता है जैसे हमने बात की इंट्रिंसिक। और जो थर्ड सेकंड है, सेकंड हमारे पास थोड़ी कॉम्प्लेक्स, उनकी आरएनए प्रोसेसिंग इवेंट्स इन्वॉल्व होते हैं, जैसे हम आगे डिस्कस करेंगे, जिसमें हमारे पास क्लीवेज और पॉलीएडिनाइलेशन होती है। पहले वहाँ कट होता है, फिर वहाँ पॉलीएडिनाइलेशन होती है, एडिनिन के रेजिड्यूज जो है बहुत सारे ऐड होते रहते हैं थ्री डैश एंड पे, तो वो बहुत वो थोड़ा कॉम्प्लेक्स होता है प्रोसेस यहाँ पे। तो ये चीज़ है। लास्ट में हमारे पास आ जाता है एंटीबायोटिक इनहिबिटर ऑफ ट्रांसक्रिप्शन। कौन कौन से इनहिबिटर हैं जो इनहिबिट करते हैं हमारे पास किसको, ट्रांसक्रिप्शन को, डिफरेंट एंटीबायोटिक्स। तो वो जो एंटीबायोटिक्स हैं वो एक है रेफ, एक है रेफ रिफामाइसिन, दूसरा जो एक्टिनोमाइसिन है, रिफन रिफाम्पिसिन जो है वो एक्टिनोमाइसिन है। ये दो एंटीबायोटिक जो है इनहिबिट करते हैं ट्रांसक्रिप्शन को। रिफामाइसिन जो है हमारे पास ये ऐसा डेरिवेटिव है, ये क्या करता है एक्चुअली में, ये बाइंड करता है किसके साथ, बीटा सबयूनिट में एक पॉकेट होती है उसके साथ बाइंड करता है और ये ब्लॉक करता है इलोंगेटिंग आरएनए को, ठीक है। इस तरीके से ये ट्रांसक्रिप्शन को जो है वो ब्लॉक करता है। और जो एक्टिनोमाइसिन है, एक्टिनोमाइसिन डी जो है ये बाइंड करता है डबल हेलिकल डीएनए के साथ और प्रिवेंट करता है किसको, टेम्पलेट को, आरएनए के सिंथेसिस को जो है वो इस तरीके से इनहिबिट करता है। डबल स्टैंडर्ड डीएनए के साथ बाइंड करने के बाद वो उसको जो उसकी हमारे पास जो टेम्पलेट से आरएनए बन रहा होता है उसको इनहिबिट करता है इस चीज़ को। और यहाँ पे आप देख सकते हो जो एक्टिनोमाइसिन डी है ना, यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया था हमारे पास CSIR में, actinomycin D is exclusively used as a transcription inhibitor for the formation of new RNA in both prokaryotic and eukaryotic cells. ये पूरी पूरी स्टेटमेंट जो है ये हमारे पास आई हुई थी CSIR NET में। तो ये आप याद याद रख सकते हो, ये दो एंटीबायोटिक है रेफामाइसिन और एक्टिनोमाइसिन, ये दो एंटीबायोटिक जो है इनहिबिट करते हैं इसको, ट्रांसक्रिप्शन को। तो आज का टॉपिक जो हम यहीं तक रखेंगे। I hope आपको जो ये मेरी ये वीडियो है ये बहुत हेल्पफुल होगी आपके लिए। तो अगर आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, जितने जितना हो सकता है उतना शेयर कीजिए।
तो so till then take care, bye bye.